गौलियर चंबल इलाके में उप्चुनाव के पहले कॉंग्रेस विधायक बाबू जंदेल सरकार के खिलाफ शीशासन करते नज़र आए विधायक जंदेल का आरोप है कि भाजबा सरकार किसान विरोधी है नीचे मुंडी और उपटान ये कोई योग की क्लास नहीं है ये ग्रामीडों और किसानों का अंदोलन है शेवपूर में जब सलेक्टर ग्रामीडों से ग्यापन लेने नहीं आये तो कॉंग्रेस विधायक बाबू जंदेल की नाराजगी भी जायज थी विधायक जंदेल ने विरोध में शर्ट उतारी और दफ्तर में ही शीशाशन करने लगे हैं शीशाशन के दोरान विधायक ने भाजपा सरकार को किसान विरोध ही बताया जमीन के बदले चार गुना मुआवजे की मांग को लेकर किसानों ने कलेक्टरेट का घेराज किया था इस मौके पर कॉंग्रेस विधायक बाबू लाल जंदेल भी मौजूद थे किसानों ने कलेक्टर राकेश श्रिवास्तफ को बुलाने की मांग की आधा घंडे तक कलेक्टर नहीं आए तो सभी ने कुर्ता और शर्ट उतार कर प्रदेशन श्रू कर दिया इस बीच विधायक बाबू जंदेल ने शर्ट उतार कर किसानों का समर्थन किया और सिशासन शुरू कर दिया इसके एक घंटे बाद कलेक्टर आए लेकिन वे नारेवाजी से नाराज हो गए और लोट गए उन्होंने किसानों का ग्यापन भी नहीं लिया किसानों ने कलेक्टरेट परीसर में ही ग्यापन पढ़ा और इसके बाद उसे दिवार पर चस्पा कर दिया विधाय जंदेल ने कहा ये सरकार किसान विरोधी सरकार है और किसानों की ताकत इस सरकार को सबग भी सिखाएगी पर ग्यापन प्राशक कर दोखुब दियुद कर ते जहँ परूद कर दोल कर दूद कर दिEMA संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्डीती से उटमीती तक तखल नियूद, आप क्या थे? आप देख रहे हैं तखल नियूद